हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज हम डिस्कस करेंगे डिवीजनल चार्ट्स पर तो हिंदु एस्टोलोजी में बहुत सारे डिवीजनल चार्ट्स होते हैं डि-9, डि-60, डि-30, डि-24, इस तरीके से डि-10, अलग-अलग इनके यूज होते हैं अब डि-10 करियर के लिए, डि-9 स्पाउस के लिए, ठीक है, इसी तरीके से डि-24, डि-27, डि-60, ठीक है, अब बात ही आती है कि इनको देखें कैसे, और इनसे प्रेडिक्शन कैसे दें, अब आप D1 का, D1 यानि लग चार्ट, D1 का कंपरिजन करो आप D9 से, ठीक है, तो अब दो school of thought हैं आपके, पहला कहता है कि D9 का आप independently देखो, स्वतंतर रूप से आप उसको देखो, ठीक है, वो D10 चार्ट में भी वही नियम लागू होता है, कि आप उसको अलग से देखो, बिल्कुल independent, बट दूसरे school of thought कहता है कि नहीं, आप D1 से मैच करो उसको, D1 से मैच करक D9, D10 देखो, अब सवाल यह आता है कि अगर D1 और D9 और आप example ले लो, D1 और D10, अगर inconsistent बता रहे हैं result, तो फिर क्या आप prediction दोगे, अब जैसे D1 में मान लीजे कि आपका 10th का जो Lord है, वो 10th में है, ठीक है, अब D10 में जो है 10th का Lord है, वो 8th house में है, या 12th house में है, तो क्य prediction दोगे भाई, यह तो बताओ, तो यहाँ पर inconsistency आ रही है, linear equations आपने पढ़ी होंगी, 10th class में, mathematics में, तो inconsistent solution यहाँ पर आ रहा है कि कोई consistency नहीं है, inconsistency create हो जाती है यहाँ पर, अब इसकी वजाए से prediction फिर नहीं हो सकती, और पहली बात यह है कि जो available है data, देखने का, और ज 24 के, D60 के, वो उनका अगर आप देखो तो वो खुद जो है, वो inconsistent हो जाते हैं, कभी कहते हैं कि आप independent देखो, कभी कहते हैं कि आप D1 से match करके देखो, तो अब problem यहाँ आती है कि किस तरीके से हम यहाँ पर देखें या ना देखें, तो इस पर हम discuss आगे भी करते रहेंगे, तो मुझे पूरी मिद्ध आपको यह लेसन सौंज में आया होगा, और आपने इस लेसन को देखा, इसके लिए आपका बहुत बात धन्यबाद.